गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप? आज है 12 जनवरी 2024। 12 जनवरी 2024 को current affairs के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे उन सभी को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। गाइस, अगर आपको वीडियो वन परसेंट भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में एक लाख से अधिक आबादी की कैटेगरी में सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार किसे मिला है? आज का ये very very most important question है। जब भी स्वच्छ जो स्वच्छता सर्वेक्षण है वो आता है, ठीक है, उसमें जो पहला या शहर होता है या पहला राज्य होता है या गंगा किनारे जो शहर होता है उससे रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर एग्जाम में बनता है। तो सूरत और इंदौर, ठीक है, इन दोनों को संयुक्त रूप से पहला स्थान मिला है, ठीक है, इन दोनों को, इंदौर को और सूरत को संयुक्त रूप से जो है वो पहला स्थान मिला है, यानी सी ऑप्शन जो है इसमें राइट हो जाएगा। सूरत को भी पहला स्थान मिला और इंदौर को भी, यानी इन दोनों को संयुक्त रूप से जो है वो पहला स्थान मिला है। वही बात करें हम लोग एक लाख से कम आबादी की, ठीक है, एक लाख से कम आबादी की बात करें राज्य की, ठीक है, ये तो शहर की बात थी, सिटी की बात थी। अगर राज्य की बात करेंगे तो पहला स्थान है महाराष्ट्र का। किसका है? पहला स्थान है महाराष्ट्र का। वही बात करें गंगा नदी के किनारे, ठीक है, गंगा नदी के किनारे जो सबसे स्वच्छ शहर है वो है वाराणसी। कौन सा है? वाराणसी। तो तीन पॉइंट आपने याद रखने हैं। एक लाख से अधिक आबादी की कैटेगरी में जो पहला पुरस्कार मिला है सूरत व इंदौर को मिला है, और राज्य में जो मिला है वो महाराष्ट्र को मिला है, और गंगा के किनारे जो मिला है वो वाराणसी को मिला है, ठीक है। तीनों ही पॉइंट आपने याद रखने हैं। अगला है, लगातार चौथी बार बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो इस बार भी जो है कौन बनी है? शेख हसीना। कौन बनी है? शेख हसीना। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, केंद्र सरकार ने रक्षा मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव और महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया है समीर कुमार सिन्हा को। किनको? समीर कुमार सिन्हा को। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने हॉकी टूर्नामेंट के प्रसारण के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो देखिए, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने जो है हॉकी टूर्नामेंट के प्रसारण के लिए एक समझौता किया है, किसके साथ? वाईकॉम 18 के साथ। किसके? वाईकॉम 18 के साथ। अगला है, जाग्रेब ओपन 2024 कुश्ती टूर्नामेंट में किस भारतीय ने सत्तावन किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता है? तो देखिए, सभी जो हैं ये कुश्ती से संबंधित खिलाड़ी हैं, ठीक है, भारतीय खिलाड़ी हैं और कुश्ती से संबंधित हैं। तो जाग्रेब ओपन 2024 में कुश्ती टूर्नामेंट में जो सत्तावन किलो किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता है वो जीता है अमन सहरावत ने। किन्होंने? अमन सहरावत ने। उसके अलावा दीपक पुनिया, अंशु मलिक, साक्षी मलिक, ये सभी भी जो है भारतीय कुश्ती के ही खिलाड़ी हैं। अगला है, भारतीय नौसेना का बहुराष्ट्रीय अभ्यास मिलन 24 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो देखिए जो भारतीय नौसेना का बहुराष्ट्रीय अभ्यास मिलन 24 है, इसका आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो आप याद याद रखना विशाखापत्तनम में। कहाँ पर? विशाखापट्टनम में जो है इसका आयोजन किया जाएगा। ये बहुराष्ट्रीय अभ्यास है, याद रखना, ठीक है। भारत और चार अन्य देश हैं उनके साथ जो है ये किया जाता है। अगला है, घुड़सवारी खेल के लिए अर्जुन पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन बनी है? आज का second very very most important question. तो घुड़सवारी खेल के लिए अर्जुन पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन बनी है? तो ये बनी है दिव्या कीर्ति सिंह, ठीक है, दिव्या कीर्ति सिंह, यानी बी ऑप्शन जो है इसमें हमारा राइट हो जाएगा। उसके अलावा देखिए फवाद मिर्ज़ा, हृदय छेदा, सुदीप्ति हजेला, ये भी कौन है? घुड़सवारी खिलाड़ी हैं। अगला है, नए गणतंत्र दिवस पैक्ट के तहत राज्यों को कितने वर्षों में एक झांकी प्रस्तुत करने की अनुमति दी गई है? देखिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। जो हमारा गणतंत्र दिवस होता है उसमें हर राज्य अपनी एक झांकी लाता है, लेकिन अब क्या है इसमें एक इन्होंने पैक्ट लाए हैं, तो नए गणतंत्र दिवस पैक्ट के तहत जो राज्यों को कितने वर्षों में, ठीक है, एक झांकी प्रस्तुत करनी पड़ेगी। तो याद रखना 3 साल में, ठीक है, 3 वर्ष में जो है एक झांकी प्रस्तुत कर सकते हैं बस, ठीक है, ये 3 साल में केवल एक झांकी प्रस्तुत कर सकते हैं। तो गाइज़ ये थे आज के 8 मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस जो आपके आने वाले एग्जाम में आपकी काफ़ी मदद करेंगे। गाइज़ देखिए आप एक बात का हमेशा ध्यान रखो, अगर आप अपना current affairs अच्छा करना चाहते हो ना, तो आप daily current affairs पढ़ो और उसके नोट्स ज़रूर बना के रखो। उसमें एक अलग से एक छोटी कॉपी या नोटबुक बना के रखो जिसमें आप मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन होते हैं उनको मतलब लिख के रखें, ताकि जब एग्ज़ाम का टाइम हो तो आप केवल जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो उन्हीं को आप पढ़ें, ठीक है। लेकिन आप जो daily current affairs पढ़ेंगे ना तो उससे जो है आपको थोड़ा याद रहेगा कि हाँ इसका आंसर ये है। तो आप जब एलिमिनेशन मेथड करते हैं तो उसमें आपको आसानी हो जाती है। तो चलिए गाइज़ मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.